Very good morning friends, day hundred and thirty six से आज आ चुका हूँ मैं एक्सरसाइज करा के। चलते हैं, ब्रेकफास्ट करेंगे।
ब्रेकफास्ट में मैंने लिया है रोटी, खिचड़ी, आलू, मटर, गाजर की सब्ज़ी और उसके साथ में गोंद का लड्डू। यहाँ पे मैंने लगभग 2000 कैलोरीज कंज्यूम करी है, जिसके अंदर लगभग 50 ग्राम्स ऑफ प्रोटीन है। दिन में ऐसा हुआ, मेरे कज़िन्स आए थे आज और सबका घूमने जाने का प्लान बना, बाहर खाने की डिमांड भी आई और यहाँ पे पेस्ट्रीज़ और कुछ छोटी मोटी फास्ट फूड वाली चीज़ें खाने में आ गई। कैलोरीज़ यहाँ पे मैंने कैलकुलेट नहीं करी है, पर मान के चलो मैंने अच्छे खासे अमाउंट में कैलोरीज़ कंज्यूम करी है। शाम को मैंने आज का मेरा वर्कआउट करा और आज के वर्कआउट में मैंने फर्स्ट एक्सरसाइज लगाई है क्लोज ग्रिप पुलअप्स, जिसके मैंने टोटल ट्वेंटी रेपिटेशंस लगाए हैं। सेकंड एक्सरसाइज मैंने करी है चेस्ट डिप्स, जिसके भी मैंने टोटल ट्वेंटी रेपिटेशंस लगाए हैं। थर्ड एक्सरसाइज मैंने लगाई है सिंगल आर्म बाइसेप कर्ल, जिसके भी मैंने total twenty repetitions both the hand लगाए हैं। उसके बाद मैं घर आके आज के दिन की मेरी आखिरी मील ली, जिसमें मैंने चॉकलेट मिल्क लिया है। यहाँ पे मैंने लगभग 430 कैलोरीज कंज्यूम करी है, जिसके अंदर लगभग 37 ग्राम्स ऑफ प्रोटीन है। उसके बाद में मैंने आज के मेरे बचे हुए स्टेप्स पूरे करे।
वॉक हो चुकी है, स्टेप्स वगैरह कंप्लीट हो चुके हैं। आज मेरा वेट 81.35 की चीज़ है। लास्ट वीक जो वेट था उससे ज़्यादा है मेरा वेट आज। For sure definitely next week weight कम होगा। और एक चीज़ मुझे शेयर करनी थी, आज मेरा कज़िन आया हुआ है और थोड़ा बहुत दिन में बाहर का खाने का हो गया और कल भी होगा। वो स्वीट्स वगैरह लेके आया है, उसके जहाँ रहता है वहाँ की लोकल स्वीट्स लेके आया है और होगी वो भी खाने में, कमी नहीं होगी खाने में, खाना खाया जाएगा बराबर तरीके से। लेकिन यहाँ पे पोर्शन कंट्रोल वाली चीज़ को कल से इम्प्लीमेंट करा जाएगा। मैंने शायद पिछले हफ्ते ही बोला था कि पोर्शन कंट्रोल पोर्शन कंट्रोल करना है, गीत गा रहा था, तो उसको कल से इम्प्लीमेंट करा जाएगा। चीज़ें सारी खाई जाएगी लेकिन एक पर्टिकुलर पोर्शन में ही खाई जाएगी, एक्सेस अमाउंट में नहीं खाया जाएगा और इसे कल से इम्प्लीमेंट करा जाएगा। आज के लिए इतना ही, कल मिलता है। Good night.